जय श्री हरि Spiritual Gyan में आप सभी का स्वागत है। वीडियो में जानेंगे गंगाजल के कुछ अचूक प्रयोग। गंगाजल को घर में कौन सी दिशा में रखना चाहिए? गंगाजल को हमेशा अपने घर के ईशान कोण यानी कि पूजा घर में ही रखना चाहिए। गंगाजल का घर में कैसे प्रयोग करें? नंबर एक, गंगाजल में स्नान करने से सभी तरह के पाप धुल जाते हैं। गंगा को पाप मोचनी नदी कहा जाता है, इसलिए रोज नहाते वक्त पानी में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर स्नान करना चाहिए। दो, गंगा के जल को घर में सूर्य या चंद्र ग्रहण के समय छिड़कने से ग्रहण का प्रभाव समाप्त हो जाता है। तीन, किसी भी मांगलिक अवसर पर घर, यज्ञवेदी या किसी स्थान को शुद्ध करने के लिए गंगाजल का प्रयोग किया जाता है। चार, गंगा का पानी पीने से सभी प्रकार के रोग और शोक मिट जाते हैं, क्योंकि शिवजी की जटाओं से निकलने के कारण इसके जल को बहुत ही पवित्र माना जाता है। मन को शुद्ध करने के लिए भी गंगाजल को पिया जा सकता है। पाँच, कहते हैं कि किसी के प्राण यदि नहीं छूट रहे हैं और वह तड़प रहा है तो उसके मुंह में गंगाजल डालने से वह शांति से देह को छोड़ देता है, इसलिए इसे मोक्षदायिनी नदी भी कहा जाता है। छः, गंगा ही एकमात्र ऐसी नदी है जहां पर अमृत कुंभ की कुछ बूंदें दो जगह पर गिरी थीं, प्रयाग और हरिद्वार में, इसलिए इसके जल का महत्व बढ़ जाता है और यहाँ कुंभ का आयोजन भी होता है। सात, गंगा का जल कभी अशुद्ध नहीं होता और ना ही यह सड़ता है, इसीलिए इस जल को घर में एक तांबे या पीतल के लोटे में भरकर रखा जाता है। इसे घर में रखना बहुत शुभ होता है। गंगा का जल किसी अन्य जल में डाल देने से वह जल भी शुद्ध होकर गंगा के समान हो जाता है, क्योंकि बैक्टीरियोफेज नामक जीवाणु गंगाजल में मौजूद रहता है जो जल को शुद्ध कर देते हैं। नौ, गंगाजल में प्राणवायु की प्रचुरता बनाए रखने की अद्भुत क्षमता है। गंगाजल में वातावरण से ऑक्सीजन सोखने की अद्भुत क्षमता है। जहां ऑक्सीजन की कमी लगे तब इस नदी के किनारे रहकर या इसके पानी को पीकर इसे प्राप्त किया जा सकता है। गंगा के पानी से हैजा और पेचिश जैसी बीमारियों का खतरा बहुत ही कम हो जाता है। इस जल को कभी भी किसी भी शुद्ध स्थान से पिया जा सकता है। दस, गंगा के पानी में गंधक की प्रचुर मात्रा है, इसलिए यह खराब नहीं होता। इसके अतिरिक्त कुछ भू रासायनिक क्रियाएं भी गंगाजल में होती रहती हैं, जिससे इसमें कभी भी कीड़े पैदा नहीं होते। यही कारण है कि गंगा के पानी को बेहद पवित्र माना जाता है। इसे पीने से कई तरह के रोग स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में बताएं। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।